जैसा कि प्यारे बच्चों आप लोग जानते हैं कि लास्ट लेक्चर में हमने एक्सरसाइज 4.2 एंड कर दिया था, आज हम करेंगे एक्सरसाइज 4.3 करेंगे। बच्चों एक्सरसाइज 4.3 में कल मैंने लाइव क्लास ली थी, तो उसमें थोड़ा टेक्निकल इशू होने के कारण मैं 4.3 एक्सरसाइज का सिर्फ एक ही क्वेश्चन करा पाया था। मैं एक बार उस क्वेश्चन को जो मैं कल कराया था मैंने उसको दोबारा से मैं रिपीट कर देता हूँ आपके लिए मैं, ठीक है। 4.3 का जो मैंने क्वेश्चन कल कराया था आप लोगों को वो ये रहा सर। क्या सर वो क्वेश्चन वो कहता है कि फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, draw the graph of the each of the following linear equation in two variable. ये जो मेरे पास linear equation दिए गए हैं, मुझे इनका क्या बनाना बेटा, ग्राफ बनाना। क्या बनाना सर, मुझे इनका ग्राफ बनाना है, ठीक है। अच्छा, ग्राफ ड्रॉ करना है, चलिए सर करते हैं ग्राफ ड्रॉ। और प्यारे बच्चों मैंने आपको एक चीज़ और समझाया था इसमें कि ग्राफ कैसे ड्रॉ करते हैं। मैं ग्राफ, ग्राफ वाला क्वेश्चन आपको ऑलरेडी पहले, पहले करा चुका हूँ। अच्छा, आप लोगों से रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट है, आप में से जिन बच्चों ने अगर पुराने चैनल नहीं देखे, पुराने वीडियोस नहीं देखे, वो एक काम कर लीजिए सर, है ना, जो पुरानी वीडियोस का जो लिंक है, पुरानी वीडियोस का जो लिंक है वो आज की वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यानी कि हम maths का chapter first, chapter second, chapter third, chapter fourth करा चुके हैं और साइंस का एक चैप्टर करा लिया हमने। जैसे ही चैप्टर फोर खत्म हो जाएगा उसके बाद हम साइंस का चैप्टर कराएंगे फिजिक्स का, ठीक है सर। तो आपको फिलहाल सब बच्चों को ऑनलाइन क्लास फ्री मिलती रहेगी, और अगर कोई दोस्त है यार आपको जरा उसको भी शेयर कर दो वीडियो, है ना। तो आज ये काम करिए, सबसे पहले आप आज का वीडियो लाइक कर दीजिए। क्वेश्चन फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट है sir, x plus x plus y equal to four. मुझे क्या करना है सर, इसका ग्राफ बनाना है, x plus y equal to four. बच्चों मैंने आपको क्या समझाया था कि ग्राफ बनाने के लिए ना दो ही वैल्यू सफिशिएंट होती है। ग्राफ बनाने के लिए सिर्फ दो ही वैल्यू सफिशिएंट होती है। जैसे मैंने क्या किया सर, देखो एक बार x plus y equal to मैंने फोर लिखा है, है ना, इक्वेशन वही है x plus y equal to four. तो मैंने क्या लेट किया सर, हमने x की जगह क्या लेट कर लिया, जीरो। x की जगह क्या लेट किया है, जीरो। तो x की जगह लेट जीरो लेट किया है, तो सर x की जगह जीरो आ गया, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी फिर, फोर आ जाएगी। अगर x की जगह जीरो आ जाएगा तो y की वैल्यू बेटा कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। सेम इसी तरह बेटा हमने लिया है let y equal to zero, ठीक है, x plus y equal to four है, लिख दिया। अब इस बार हम y के जगह जीरो पुट कर रहे हैं, तो x plus y equal to four तो है ही, तो y की जगह क्या पुट कर रहे हैं, जीरो। अब y की जगह जीरो पुट किया तो y की वैल्यू कुछ रहेगी नहीं, तो बेटा x की वैल्यू क्या आ जाएगी, फोर। तो y की वैल्यू फोर है ना, यहाँ पर फोर, यहाँ पर x की वैल्यू फोर आ रही है। हम क्या देख रहे हैं कि जब हमने एक्स की जगह जीरो पुट किया था, वाई की वैल्यू फोर आ रही थी ना। जब हमने एक्स की जगह क्या पुट किया, हमने लिखा ना, जब हमने एक्स की जगह जीरो पुट किया तो वाई की वैल्यू फोर आ रही है। तो एक्स की जगह जीरो पुट करने पर वाई की वैल्यू फोर आ रही है। सेम जब हमने वाई की जगह जीरो पुट किया तो एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है सर, फोर आ रही है। तो यानी कि वाई की जगह जीरो रखने पर एक्स की वैल्यू फोर आ रही है। और ये सफिशिएंट है सर ग्राफ बनाने के लिए ना, मैं कहता हूँ ग्राफ बनाने के लिए इतना सफिशिएंट है, ज़्यादा करने की आवश्यकता नहीं है, है ना। अब देखिए सर, ये मेरे पास एक्स एक्सिस है और ये मेरे पास वाई एक्सिस है, ये मेरे पास एक्स एक्सिस है और ये मेरे पास वाई एक्सिस है। अब सर हम क्या करने जा रहे हैं, देखिए अब हम क्या करेंगे बेटा, यहाँ पर एक्स एक्सिस पर जो भी नंबर होगा, है ना, मुझे पता है कि एक्स एक्सिस का कहाँ तक लेना मुझे, एक्स में जीरो, एक्स, एक्स में जीरो आ रहा है, फोर आ रहा है, तो मैंने क्या किया यहाँ पर वन टू फोर सिक्स ले लिया। तो ये मैंने जो डिस्टेंस लिया है ना, मैंने जो डिस्टेंस लिया है मैंने किस बेस पे लिया है, देखो बेटा मैंने माना है कि ये जो मेरा ना, ये जो मेरा कितना है, ये जो मेरा एक जो स्केल का वन सेंटीमीटर है, जो स्केल का वन सेंटीमीटर है ना, उसको मैंने दो यूनिट माना है। मतलब मैंने यहाँ पर माना है कि वन सेंटीमीटर बराबर मैंने माना है, ठीक है, समझो, हाँ यहाँ पर दो यूनिट माना मैंने, दो यूनिट, ऐसे वन सेंटीमीटर नहीं दो सेंटीमीटर बराबर ना, दो सेंटीमीटर बराबर दो यूनिट। तो बेटा चार सेंट, दो या एक, हाँ एक लिया मैंने, हाँ एक सेंटीमीटर बराबर दो यूनिट। तो बेटा दो सेंटीमीटर बराबर क्या आएगा, चार यूनिट, और ऐसे ही तीन सेंटीमीटर बराबर क्या आएगा, छः यूनिट, है ना। तो ऐसे ले लिया मैंने, पहले जीरो से टू, टू से फोर, फोर से सिक्स ना, ऐसे यहाँ पर टू फोर सिक्स ले लिया है ना। अरे नंबर तो कोई लिखने पड़ेंगे ग्राफ में यार, तुम लोगों के पास तो ऑलरेडी ग्राफ होगा, आप लोगों को तो बेटा क्या करना है, आप लोगों को तो ये ग्राफ में अपलोड करना है, ठीक है, ठीक है सर। आप देखिए सर, सर एक्स की वैल्यू जीरो थी, वाई की वैल्यू फोर, एक्स की वैल्यू जीरो थी, ठीक है, और वाई की वैल्यू फोर, तो यहाँ पर हम पॉइंट लगा देंगे ऐसे। अगले में एक्स की वैल्यू फोर, वाई की वैल्यू जीरो, एक्स की वैल्यू फोर और वाई की वैल्यू जीरो है, यहाँ पर पॉइंट आएगा। आप क्या करेंगे, इस पॉइंट और इस पॉइंट से जो लाइन जा रही है उन दोनों को ऐड कर देंगे, और जब ऐड कर देंगे तो हमारा x plus y is equal to four का ग्राफ बन जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये जो लाइन है, ये जो लाइन है ना, ये क्या शो कर रहा है, ये x plus x plus y is equal to four के ग्राफ को शो कर रहा है, है ना। इसका ग्राफ बन चुका है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के ही सेकंड पार्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर तुम्हारा फर्स्ट है उसके सेकंड पार्ट की तरफ। ये रहा प्यारे बच्चों स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है, है ना, तो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका second part, question number first का सेकंड पार्ट ये रहा। क्या कर रहा है बेटा ये, वही ड्रॉ the, मतलब क्वेश्चन फर्स्ट का ही सेकंड पार्ट है, draw the graph of the each of the following linear equation two variable, है ना। मेरे पास कोई linear equation दिए गए तो मुझे उनका ग्राफ बनाना है।
ठीक है। ग्राफ बनाने के लिए मैंने क्या कहा सर, कुछ नहीं करना, सबसे आसान बताता हूँ सर मैं, वही एक बार लेट, देखो सर लेट एक बार आप ना जैसे y के जगह जीरो मान लो, किसी के जीरो, किसी भी के, चाहे x और y की दोनों में से किसी की भी जगह कोई भी वैल्यू पुट कर लो यार, कोई दिक्कत नहीं है। X और y में किसी की भी जगह कोई भी वैल्यू पुट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने मान लिया लेट y की जगह जीरो, मैं y की जगह क्या ले रहा हूँ, जीरो ले रहा हूँ मैं, मैं y के जगह जीरो ले रहा हूँ मैं, तो क्या सर, तो x माइनस जहां पर y वहां पर क्या आएगा, जीरो आएगा, इक्वल टू टू, तो जीरो कोई वैल्यू होती नहीं है, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, टू आ जाएगी। सिंपल है सर, ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है हमें तो। हमने y की जगह जीरो लिया, x की वैल्यू टू आ गई। ऐसे ही फिर से दोबारा लिखो इसको, x minus y equal to ten. Let पिछले वाले में मैंने क्या किया है ना, अच्छा फिर से एक, अच्छा इस पहले वाले में मैंने क्या किया, y की जगह जीरो लिया तो x की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई। तो सबसे पहले क्या किया करो ना, मतलब जैसे पहले मैंने y की जगह जीरो लिया तो x वैल्यू टू आ गई, इस बार x की जगह जीरो लो, x की जगह क्या लो, जीरो लो। मैं कह रहा हूं सर आपको दो दो तो हमारे ऐसे बन जाते हैं, दो केस तो हमारे ऐसे बन जाएंगे कि एक बार पहले बार y की जगह जीरो लिया, x वैल्यू टू आ गई, इस बार x की जगह जीरो लेंगे, जहां पर x वहां जीरो आ जाएगा, फिर minus y is equal to two, जहां पर x वहां जीरो आ जाएगा। अच्छा क्या बचेगा ये, minus y equal to two, और y के साथ माइनस रहेगा नहीं, ये अपना माइनस टू को दे देगा, तो y की वैल्यू, y की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस टू। तो अगर x की वैल्यू जीरो थी तो y की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू। अगर x की वैल्यू जीरो थी तो y की वैल्यू क्या आ गई सर, माइनस टू आ गई, है ना। तो पहले y बराबर जीरो लिया, y बराबर जीरो था तो x की वैल्यू टू आई, और जब x बराबर जीरो था y की वैल्यू माइनस टू आई सर, है ना। एक काम करते हैं, टेबल बना लो फटाफट, टेबल लो सर, एक्स वाई, एक्स वाई के जगह जीरो तो एक्स की वैल्यू टू, एक्स के जगह जीरो, एक्स के जगह जीरो तो वाई की वैल्यू माइनस टू। बोलिए सर इसके अलावा हम और कोई वैल्यू ले सकते हैं? मतलब बच्चे बोले सर और नहीं कर सकते? अरे करने के लिए कर लो, आपका ग्राफ और मेरा ग्राफ सेम बनेगा भाई। जिस अगर मेरी लाइन इस तरफ जाएगी तो आपकी लाइन भी उस तरफ जाएगी, अगर मेरी लाइन इस तरफ आएगी आपकी लाइन भी उस तरफ आएगी। तो क्यों फालतू का मेहनत करें, दो वैल्यू में ही हमारा काम चल सकता है बेटा, ठीक है। चलिए सर एक काम करते हैं, इसको करते हैं ग्राफ में प्लॉट, है ना। लो सर अब इसे ग्राफ प्लॉट करते हैं ना, लीजिए सर इसे करते हैं ग्राफ में प्लॉट।
है ना, ये तो ऐसे है ना, ये तो ऐसे क्वेश्चन से मेरे लिए इनका ज़्यादा मुझे कुछ आ, कुछ करना नहीं है, मैं एकदम छोटा छोटा ग्राफ बनना सबका, सबका ग्राफ क्या बनना है, एकदम छोटा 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 छोटा, ठीक है। ये मेरे लिए एक्स एक्सिस है और ये मेरे लिए वाई एक्सिस है, जीरो है। अब एक चीज़ देखो बेटा, अब एक चीज़ देखो यहाँ पर आप एक्स की वैल्यू क्या है, क्या क्या है, एक्स की वैल्यू एक टू है और एक जीरो है, तो यानी एक्स की वैल्यू पॉजिटिव ही है। तो मैं वही स्केल की हेल्प से ना मैं क्या ले रहा हूँ बेटा, एक सेंटीमीटर बराबर एक यूनिट है ना। तो मान लो यहाँ पर ना, चलो ऐसे देखो, तो ये एक सेंटीमीटर है ना, चलो मान लो इसको मैंने एक मान लिया, क्या दिक्कत है इस बार में, यहाँ से इसका मतलब एक है तो इसका मतलब क्या होगा, दो होगा, यानी एक सेंटीमीटर बराबर एक यूनिट है ना। तो एक सेंटीमीटर बराबर मैंने लिया है एक यूनिट है ना, तो इसका मतलब एक, इसका मतलब दो, ठीक है। वाई में क्या आ रहा है, वाई में आ रहा है माइनस का टू, यानी वाई की वैल्यू पॉजिटिव नहीं आ रही, वाई की वैल्यू क्या आ रही है, निगेटिव आ रही है। तो यहाँ पर सेम ऐसा करना पड़ेगा, चेक करके ठीक है। तो ये है ना ऐसे, तो ये तो यहाँ पर क्या करेंगे सर, यहाँ पर लेंगे माइनस वन, यहाँ लेंगे माइनस का टू, ठीक है सर, कर लिया हमने, है ना, ठीक है सर, कर लिया हमने, बिल्कुल सर। देखो बेटा x की वैल्यू कितनी है टू और y की वैल्यू कितनी है जीरो, x की वैल्यू है टू है, y की वैल्यू है जीरो। देखो सर x की वैल्यू है टू और y की वैल्यू जीरो, कहाँ सो करेंगे, यहीं पर आएगा, है ना, ठीक है सर। X की वैल्यू है जीरो और y की वैल्यू माइनस टू, एक्स की वैल्यू कितनी है जीरो और y की वैल्यू कितनी है माइनस टू, कहाँ पर लगाएंगे माइनस टू पे गोल, एक गोला लगा दो। एक्स की वैल्यू टू था, यहाँ लगा दिया क्यों, क्योंकि y की वैल्यू जीरो था, और x की वैल्यू जीरो और y की वैल्यू टू है, x की वैल्यू कितनी है जीरो और y की वैल्यू कितनी है माइनस टू, तो यहाँ पर पॉइंट लगा दिया। अब इस पॉइंट और इस पॉइंट दोनों को जोड़ दो, यानी जो ये वाला पॉइंट आ रहा है और ये वाला पॉइंट आ रहा है, इनको जोड़ दो, है ना। तो चलो सर जोड़ते हैं, जोड़ने में क्या जा रहा है, इन दोनों पॉइंट को कनेक्ट कर देते हैं। चलिए सर हमने इन दोनों पॉइंट को जोड़ दिया, और इन दोनों पॉइंटों को जोड़ने का मतलब ये है, इन दोनों पॉइंटों को जोड़ने का मतलब ये है, लिख दो इक्वेशन क्या थी हमारे पास, इक्वेशन क्या दी हुई थी, इक्वेशन था हमारे पास क्या था, x minus y equal to two. तो ये जो ग्राफ बनेगा ये किसका बनेगा, x minus y equal to two का ग्राफ किसका बनेगा sir, x minus y equal to two का बनेगा सर। सर बताइए इसमें, इसमें कोई बड़ी बात है क्या सर, ग्राफ बनाना कोई बड़ी बात है? नहीं सर। अरे मित्रों, अरे मित्रों, ये ग्राफ बनाना आसान खेल है। अरे ग्राफ बनाना कैसा खेल है, आसान खेल है मित्रों। तो मित्रों फ्रेंड्स, अगर आप समझ गए हो मेरे प्यारे फ्रेंड्स, तो मैं आगे बढ़ूं, आगे बढ़े सर। चलिए सर इसका करते हैं थर्ड पार्ट, क्वेश्चन फर्स्ट का थर्ड पार्ट। क्वेश्चन फर्स्ट का थर्ड पार्ट आपके स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन फर्स्ट का थर्ड पार्ट आपके स्क्रीन पर ये रहा, आपके स्क्रीन पे। Y is equal to क्या है, three x. Y is equal to कितना है मित्रों, अरे मित्रों y is equal to कितना है, three x. Y is equal to three x, ठीक है। अच्छा प्यारे बच्चों ये देख रहे हो क्या करना है, ऐसे ही लेट करो, कुछ नहीं करना है, सॉल्यूशन करना है ना। अरे यहाँ तो दादा कुछ नहीं करना, बस लेट करते जाओ, क्योंकि जब मैं वैल्यू को लेट करूंगा तभी तो ग्राफ बना पाऊंगा। अच्छा अब इसकी जगह पुट करो एक बार, कुछ भी कर सकते हो आप यार, आपकी मर्जी। आप एक्स की जगह हंड्रेड रख दो, अब हंड्रेड रखोगे तो आपका ग्राफ लंबा बनेगा भैया और आपके पेज खत्म हो जाएगा। छोटी छोटी वैल्यू, सबसे पहले जीरो पुट करो, ऐसे कर दो कि लेट, अगर आप एक्स की जगह जीरो पुट करोगे, let x is equal to zero, अगर एक्स की जगह जीरो पुट करोगे तो कर दो y is equal to three, तो जहां पर एक्स है वहां क्या आएगा, जीरो आएगा ना, तो वहां पर क्या आ जाएगा, जीरो। तो y की, y की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आ जाएगा ना। अरे x की जगह जीरो पुट किया तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। थ्री इंटू जीरो तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, जीरो ही आएगी। एक काम करते हैं, लिखते हैं लेट, जैसे कि चलो इस बार x की जगह क्या पुट कर ले। अब बच्चे बोल होंगे कि भैया y की जगह जीरो पुट नहीं कर सकते। देखो बेटा करोगे तो टाइम पास हो जाएगा, क्यों, जब अगर x की जगह जीरो रखा तो y की वैल्यू कितनी आई, जीरो, और अगर y की जगह जीरो रखोगे तो x की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आएगी, तो कुछ फायदा होने वाला नहीं है। एक काम कर लो, x की जगह वन रख लो, आ, क्या कर लो, वन रख लो, क्या दिक्कत है, वन रखने में क्या जा रहा है, अगर x की जगह वन रखोगे तो देखो बेटा है ना, तो y is equal to जहाँ पर वन वन रख लो, थ्री इंटू वन है ना, तो y is equal to क्या हो जाएगा बेटा, three into one, three one से कितना होता है, थ्री होता है, जहाँ पर x वहाँ वन रखा ना तो y equal to three into one, three one जा थ्री है ना। तो ठीक है सर, ऐसे करो लेट, तो यहाँ लिखना भूल गया कि let y equal to one, ठीक है, लेट सॉरी एक्स नहीं पर एक्स, ठीक है, x equal to let x equal to two. अब बच्चे बोल होंगे कि भैया आप सर आपने तो कहा था दो ही वैल्यू ले लो, अरे इसमें क्या आ जा रहा है, तीन लेने में क्या आ जा रहा है यार, है ना, वैसे दो में ही आ जाता है, पर यहाँ थोड़ा जीरो जीरो का मामला आ रहा था ना, यहाँ पर क्या आ रहा था, थोड़ा जीरो जीरो का मामला आ रहा था, इसलिए डर लग रहा था, ठीक है, इसे मैं तीन वैल्यू ले ली, मैं तीन के अलावा चौथी वैल्यू नहीं लूंगा, मैं तीन में ही खत्म कर दूंगा। लेट एक्स की जगह क्या पुट करेंगे, टू पुट करेंगे, तो y इक्वल टू हो जाएगा थ्री, और जहां पर x है वहां क्या आएगा टू, तो सर थ्री टू जाए कितना आ जाएगा सिक्स, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी।
अब देखो प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों अब देखो एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू जीरो, एक्स की वैल्यू वन, एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू जीरो। तो फटाफट टेबल एक बनाते हैं, table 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 table. देखो सर एक्स की जगह जीरो तो वाई की वैल्यू भी जीरो, एक्स की वैल्यू वन तो वाई की वैल्यू थ्री, एक्स की वैल्यू टू तो वाई की वैल्यू सिक्स, है ना, zero zero one three two six. तो सर क्या हमारा आंसर आया नहीं आया? यस सर नो, बताओ सर, यस सर नो बताओ सर। सर आंसर आया नहीं आया? यस सर हमारा आंसर आ चुका है, ठीक है। और अगर आंसर आ चुका है चलिए सर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन की तरफ ग्राफ बनाना ना, इसका टेबल बना है, चलिए सर इसका, इसका ग्राफ बनाते हैं। ग्राफ बनाने में क्या जा रहा है भाई, ग्राफ बनाने में क्या दिक्कत है? नो दिक्कत, नो दिक्कत। एकदम स्ट्रेट लाइन खींचेंगे यहाँ से, ज़्यादा पार्ट इस प्लस पॉजिटिव साइड आ रहा है ना, ठीक है सर। एक ग्राफ बन, बनता हुआ हमारा, और इसको लिखेंगे एक्स एक्सिस और इसको लिखेंगे हम वाई एक्सिस, यहाँ जीरो आएगा। चेक कर लो कि एक्स की वैल्यू क्या क्या है, एक्स की वैल्यू वन है, टू है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं एक काम कर रहा हूँ बेटा, मैं यहाँ पर भी इस बार अगर मेरे पास स्पेस काफ़ी है, स्पेस मेरे पास है, मैं क्या कर रहा हूँ वही वन सेंटीमीटर बराबर one unit, one unit, one centimetre बराबर वन यूनिट ले रहा हूँ। देखो यहाँ से यहाँ वन है तो जीरो से वन तो ये वन, ठीक है, तो ये टू है, यहाँ पर पॉइंट लगा रहा हूँ मैं, ये थ्री है, यहाँ पॉइंट लगा रहा हूँ मैं, ये फोर है, यहाँ पॉइंट लगा रहा हूँ, ये फाइव है, यहाँ पर पॉइंट लगा रहा हूँ, ये सिक्स है, पॉइंट लगा रहा हूँ, सेवन है, पॉइंट लगा रहा हूँ, है ना। ऐसे ही ऐसे एक बार वाई की जगह लेते हैं, वाई में कितना आ रहा है सर, वाई में सिक्स तक आ रहा है ना, ठीक है ठीक है, कि वाई के नेगेटिव वैल्यू तो आ नहीं रही है, तो सारे बोले क्या आएगी, पॉजिटिव ही आएगी। चलिए सर एक बार करते हैं, है ना। तो ये वन, उसके बाद then two, then three, then four, then five, then six, एक वैल्यू एक्स लेने में क्या आ रहा है, देन सेवन. तो देखिए सर यहाँ पर क्या सर, यहाँ पर एक्स एक्सिस पर तो टू तक ही है, तो यहाँ पर मैं वन लिख रहा हूँ, यहाँ पर मैं टू लिख रहा हूँ, यहाँ पर मैं थ्री लिख रहा हूँ, ठीक है। ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं, जब मुझे जब मुझे नीड है ही नहीं तो, है ना। अब ऐसे ही यहाँ पर क्या था बेटा, वन था, पॉइंट लगाया था मैंने वन, यहाँ पर क्या आना था टू, यहाँ टू लगा दो, यहाँ पर क्या आना था थ्री, थ्री लगा दो, यहाँ पर क्या आना था फोर, फोर लगा दो, यहाँ पर क्या आएगा फाइव, फाइव लगा दो, यहाँ पर क्या आएगा सिक्स, सिक्स लगा दो, ठीक है। ये आ गया सर हमारे पास। अब देखो प्यारे बच्चों, अब क्या तुम बोलो सर निगेटिव में ले सकते हैं? निगेटिव में एक वैल्यू लिख दो, देखो लिखने की आवश्यकता नहीं है। अब कोई बच्चा चाह रहा है कि सर कोई वैल्यू निगेटिव में लिख सकते हैं, लिख दिया चलो मैंने निगेटिव में चाहे तो हम वैल्यू लिख सकते हैं, हम चाहे तो वैल्यू निगेटिव में लिख सकते हैं ना, ऐसे ही एक एक सेंटीमीटर का डिस्टेंस पे एक वैल्यू लिखने में क्या जा रहा है। देखो मान के चलो मैंने यहाँ पर लिख दिया, क्या लिखा मैंने यहाँ पर, माइनस का वन लिखा मैंने यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर मैंने क्या लिखा ना, माइनस है ना, ये x side minus one minus one लिखने का आवश्यकता नहीं है क्योंकि निगेटिव वैल्यू ऐसे आई नहीं यहाँ पर। आप सर एक चीज़ देखिए, एक्स का एक्स वाई कितना है, जीरो जीरो, तो एक्स का भी जीरो यहीं पर है और वाई का भी जीरो यहीं पर है, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट देखूँ मैं, एक्स की वैल्यू कितनी है वन और वाई की वैल्यू है थ्री, एक्स की वैल्यू है वन और वाई की वैल्यू है थ्री, तो सर एक्स की वैल्यू वन यहाँ पर आ रही है और वाई की वैल्यू कहाँ पर आ रही है सर, थ्री यहाँ पर आ रही है ना। देखो बेटा थोड़ा यहाँ पर ऐसा करना पड़ेगा आपको, थोड़ा थोड़ा इस बार ना, इस बार थोड़ा सावधानी बरतनी पड़ेगी ना। ग्राफ तो ग्राफ में एग्जैक्ट सही बनेगा। मान के चलो मैं यहाँ कोई ऐसा, मैं ना एक हल्का सा लाइन खींच रहा हूँ, ऐसा हल्का सा हल्का सा खींच रहा हूँ लाइन में ना, हल्का सा, ठीक है। अच्छा हल्का सा लाइन खींच रहा हूँ मैं ऐसे ही हल्का सा, ऐसे मैंने यहाँ से खींच दिया, ठीक है। अच्छा जब मैंने एक लाइन खींचा यहाँ से और यहाँ से दोनों, क्यों एक्स की वैल्यू वन है वाई की वैल्यू थ्री है, तो एक्स की वैल्यू जो वन है तो वन वाले लाइन और थ्री वाले लाइन दोनों यहाँ पर आ रहे हैं, यहाँ बड़ा सा पॉइंट लगा दो, लगा दिया सर, लगा दिया। ऐसे एक्स की वैल्यू टू है और वाई की वैल्यू सिक्स है। अच्छा एक चीज़ देखो, देखो वैसे ना बिना टू और सिक्स को, मतलब बिना थर्ड वाले पार्ट को अगर इसको हम लेते भी नहीं ना, तब भी हमारा ग्राफ बन जाता। कैसे, जीरो जीरो तो यहाँ पर आ रहा है ना, एक्स की वैल्यू जीरो वाई की वैल्यू जीरो है, दोनों यहाँ पर आ रहे हैं ना, तो ऐसे यहाँ यहाँ पे पॉइंट लगा सकते हैं हम, ठीक है। फिर हम इसको और इसको जोड़ सकते हैं। ध्यान देना मेरा ग्राफ जो जाएगा यहीं से जाएगा, मेरा ग्राफ जो जाएगा वो जाएगा यहीं से। मैं बताता हूँ आपको, आप लोग हाँ सर सही कहा आपने, इसलिए मैं कहता हूँ टू वैल्यू, हम दो वैल्यू से भी करके दिखा सकते हैं। अगला एक्स की वैल्यू टू वाई की वैल्यू थ्री, एक्स की वैल्यू टू है और वाई की वैल्यू सिक्स है, एक्स का टू है वाई का सिक्स है ना, तो कोई दिक्कत नहीं। मैंने कहा एक हल्का सा लाइन खींच दो, स्ट्रेट लाइन हल्का सा, ठीक है। यहां से भी एक स्ट्रेट लाइन खींच दो, हल्का सा स्ट्रेट लाइन खींच दिया, ठीक है। अब देखिए सर दोनों कहाँ मैच कर रहे हैं, यहाँ पर कर रहे हैं, है ना। तो ये मेरा जीरो जीरो है, एक्स का वन वाई का थ्री और एक्स का टू वाई का सिक्स। एक काम करो सर, इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट तीनों को ऐड कर दो, तीनों पॉइंट को कनेक्ट कर दो, है ना, ये तो करना है।
इन तीनों पॉइंट को कनेक्ट करते हुए लाइन जाएगी, तो लाइन टेढ़ी हो गई यहाँ पर ना, इनको एक करते हुए लाइन जाएगी और वो जो लाइन बनेगी, जो उस लाइन का ग्राफ बनेगा, जो उस लाइन का ग्राफ बनेगा उसे क्या बोलेंगे, ग्राफ बनेगा। वही तो है, क्या था ग्राफ मेरे पास, y is equal to three x, क्या होगा, y is equal to three x, ठीक है सर। अरे मित्रों, अरे क्या होगा मित्रों, y is equal to three x, ठीक है। देखो सर आपको ज़्यादा पैनिक होने का आवश्यकता नहीं है, ठीक है, बस चीज़ों को आराम आराम समझो, इजी वे में समझो, आराम आराम से, आहिस्ता आहिस्ता, धीरे धीरे चीज़ों को समझते जाओ, धीरे धीरे, ठीक है सर। बच्चों समझ गए चीज़ें आप? अरे सर हाँ ना बोलो मित्रों, ठीक है समझ गए। चलिए सर आगे बढ़ते हैं फिर, है ना, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्या है sir, three is equal to two x plus y. चलिए सर करते हैं, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है सर, नो दिक्कत, नो दिक्कत। अब सर इसका सॉल्यूशन करते हैं, करते हैं इसका सॉल्यूशन, करते हैं इसका सॉल्यूशन, ठीक है। अच्छा बेटा एक काम करते हैं, एक काम करते हैं बेटा, यहाँ पर ना, अब यहाँ पर एक्चुअली क्या है कि एक्स और वाई की वैल्यू दोनों एक साइड है, एक्स की वैल्यू राइट हैंड साइड ही है और वाई की वैल्यू भी क्या है, राइट हैंड साइड ही है। तो एक काम करते हैं ना, एक काम करते हैं कि दोनों वैल्यू को अलग कर देते हैं, मतलब कि एक्स या तो वाई वालों को राइट हैंड साइड रह दो और एक्स वालों को लेफ्ट हैंड साइड ले आओ, ऐसे कर लो, है ना। या तो एक्स टू एक्स वालों को यहीं रहने दो और वाई वालों को लेफ्ट हैंड साइड ले आओ, ऐसे कर लो। तो मान के चलो मैं राइट, मैं वाई वालों को लेफ्ट हैंड साइड ला रहा हूँ, तो या तो एक काम कर लो ना, अच्छा दोनों में से किसी एक की वैल्यू निकाल लो। चलो मैं इस ऐसे रहने दो, मैं थ्री माइनस टू एक्स, ठीक है, वाई वाला राइट हैंड साइड ही है, ये, ये आसान रहेगा ना कि वाई की वैल्यू निकल चुकी है। मतलब ऐसे मुझे करना क्या होता है, एक्स और वाई में से किसी एक की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो मैंने किसकी वैल्यू निकाल ली, वाई की, तो एक्स वाला क्या आ गया, लेफ्ट हैंड साइड, तो ये हो गया three minus two x is equal to y हो गया, है ना। अब चलिए सर वैल्यू पुट करते हैं, है ना, अब वही तो करते हैं, वैल्यू पुट करते हैं। अब ऐसे वन बाय वन, अब लेट, अब वैल्यू किसमें पुट करोगे बेटा, वैल्यू वाई में पुट मत करना, वैल्यू एक्स में करना है। क्योंकि देखो अगर आप एक्स में जो वैल्यू पुट करोगे ना, एक्स में जो भी वैल्यू पुट करोगे उसको सोल्व करने पर क्या आएगा, वाई की वैल्यू निकल के आएगी। तो बेटा लिखो let x is equal to, let x is equal to zero, जहां पर एक्स है वहां पर हम क्या लिख रहे हैं, zero, let x is equal to zero, three minus two, तो जहां पर एक्स है वहां पर क्या आएगा, जीरो, है ना, जीरो आ जाएगा, is equal to Y. तो सर थ्री और टू में से जीरो माइनस करोगे तो जीरो आएगा, तो is equal to Y, तो थ्री में से घटाओगे जीरो तो क्या आना है, थ्री, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, थ्री आ जाएगी। तो सर एक्स की जगह हमने क्या लिया, जीरो, तो वाई की वैल्यू कितनी आई है सर, थ्री आ गई।
इसको और साइड में कर लेते हैं, दो वैल्यू काफी है, मैंने कहा सफिशिएंट है। एक काम कर लो, एक्स की जगह वन पुट कर लो, क्या पुट कर लो बेटा, वन, है ना। Let x equal to one, three minus two x equal to y था, जहां पर एक्स है वहां पर क्या आएगा, वन आएगा, तो यहाँ पर वन रख दो is equal to y, three minus two into one two होगा is equal to Y, और थ्री में से टू गया कितना बचेगा, वन, तो बेटा वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी बेटा। तो मैंने एक्स की जगह वन पुट किया तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, वन आ गई, है ना। एक्स की जगह वन पुट किया तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, वन आ गई, है ना। बस दो ही सफिशिएंट है, तीसरा बनाने का आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ये हमारे ऐसा कर देते हैं, एक बॉक्स बना देते हैं छोटा सा, ऊपर एक्स आएगा नीचे वाई आएगा, ठीक है सर। मैंने एक्स की जगह जीरो पुट किया, एक्स की जगह जीरो पुट किया, वाई की वैल्यू कितनी आई सर, थ्री। एक्स की जगह जीरो पुट किया, वाई की वैल्यू थ्री आई, एक्स का जीरो वाई थ्री, एक्स की जगह वन तो वाई भी आया वन, है ना। ये आ चुका है सर, ये अगर आ चुका है तो चलिए सर ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ बनाते हैं। इसके लिए कहाँ गया दादा, ये रहा, और ग्राफ बनाते हैं इसका, है ना, इसका ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ बनाते हैं। चलिए सर करते हैं, क्वेश्चन सोल्व करते हैं। देखो ज़्यादा बड़ा ग्राफ बनाने का आवश्यकता नहीं है, छोटा सा मुन्ना सा नन्ना सा प्यारा सा ग्राफ बन गया, ठीक है। मुझे एक्स में कुछ और आ भी नहीं रहा, एक्स और ये हमारा एक्स एक्सिस, ये हमारा वाई एक्सिस, ये हमारा वाई एक्सिस, है ना। देखिए सर क्या करना है हमें, एक्स एक्स एक्सिस पर पॉजिटिव वन आएगा मैक्सिमम वैल्यू ना, तो इसमें तो कुछ करना नहीं है मैं तो यार, यहाँ तो कुछ करना नहीं है ना। देखो भैया लो सर, लीजिए सर, ऐसे ना वन वन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर लगा रहा हूँ मैं, ठीक है। वाई पे वैसे कर देते हैं हम वन वन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे, है ना। तो ये वन वन सेंटीमीटर का डिस्टेंस है ना सर, लिख दिया मैंने, है ना। अब देखिए सर यहाँ पर जीरो आएगा बिल्कुल। अब देखो सर यहाँ पर क्या आएगा सर हमारे, है ना, एक्स के वैल्यू यहाँ पर वन लेंगे और यहाँ टू लेंगे, थ्री भी ले लिख लो यार, थ्री लिखने में क्या जा रहा है, वैसे थ्री है ही नहीं एक्स पे पॉजिटिव पे, वाई में वन आएगा, फिर यहाँ पर टू आएगा और यहाँ पर थ्री है, फोर लिखने में क्या जा रहा है, लिख दिया।
लिख दिया सर? बिल्कुल। प्यारे बच्चों, x की वैल्यू कितनी है? जीरो। x की वैल्यू जीरो है, y कितना आएगा? थ्री। सर x की, x की वैल्यू जीरो है, y कितना आएगा? थ्री, है ना। तो x की वैल्यू है जीरो और y आ रहा है पॉजिटिव का थ्री। x ले रहे हैं हम जीरो, y आ रहा है थ्री, तो ये सर ये आ जाएगा ऐसे। x की वैल्यू जीरो तो y, y आएगा पॉजिटिव का थ्री, ठीक है सर। उसके बाद देखो सर, x की वैल्यू जीरो, y क्या आ गया? पॉजिटिव का थ्री आ गया, बिल्कुल सर। x की वैल्यू वन, y की वैल्यू वन, हाँ ये देखना पड़ेगा थोड़ा सा ना। x की वैल्यू भी वन, y की वैल्यू वन। अब देखो इसको ग्राफ में एग्जैक्ट करोगे तो मैं अगर x में x की वैल्यू वन है, y की वैल्यू वन है, तो एक लाइन सीधे यहाँ से खींचेंगे, एक लाइन सीधे यहाँ से खींचेंगे, दोनों लगभग यहाँ पर मिलेंगे। ये हो गया मेरा, ये एक्स वन और वाई वन को शो कर रहा है। तो मुझे दो पॉइंट मिल गए, एक पॉइंट मिल गया थ्री जीरो, एक पॉइंट मिल गया वन वन। तो इन दोनों पॉइंट को ऐड कर दो, जो लाइन आएगी वो इसका ग्राफ आ जाएगा। तो इन दोनों पॉइंट को ऐड करते हुए एक लाइन जाएगी, है ना। ये जो क्या जा रही है, लाइन जा रही है ना। इस लाइन को हम क्या बोलते हैं, इस लाइन को हम क्या बोलते हैं, इस लाइन को, इस ये ग्राफ किसका था, ये ग्राफ किसका था सर, कौन सी इक्वेशन का ग्राफ था ये? ऊपर क्या दिया था हमें, three is equal to two x plus y, three is equal to two x plus y, ये जरूर लिखना है यहाँ पर कि three is equal to two x plus y, three is equal to two x plus y यहाँ पर जरूर लिखना है मुझे, ठीक है सर, बिल्कुल ठीक है सर। चलिए सर, ये हमारा ग्राफ, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के सारे पार्ट हो गए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के हमारे टोटल कितने पार्ट है सर, आ, हमारे टोटल कितने पार्ट है सर, चार पार्ट है। कितने, कितने चार पार्ट कर लिया हमने, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के हमारे चार पार्ट हो, हो चुके हैं। उम्मीद कर रहा हूँ, I hope कि you are understanding very well. उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग बहुत आसान तरीके से समझ रहे होंगे चीज़ों को, ठीक है। और अगर समझ रहे हो तो वीडियो को लाइक कर दो यार फटाफट, जल्दी से शाबाश फटाफट, ठीक है। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी से फटाफट आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। बढ़े सर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास ये रहा, क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास ये रहा, क्वेश्चन नंबर सेकंड कैसा हमारे पास ये रहा, ये मेन क्वेश्चन नंबर सेकंड, ठीक है, ये रहा हमारे पास। सर क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है सर, देखिए, give the equation of the lines passing through the two fourteen, how many more such line are there and why, why कह रहा है। देखो बेटा, give the equation of the line, मतलब मुझे यहाँ पर एक इक्वेशन बनानी है, मुझे यहाँ पर क्या बनानी है, इक्वेशन बनानी है, ठीक है। मुझे यहाँ पर एक समीकरण बनाना है, क्या बनाना है, एक समीकरण, इक्वेशन मतलब समीकरण बनाना है, ठीक है, बिल्कुल। किस चीज़ का, ऑफ टू लाइन पासिंग, मतलब मुझे एक ऐसा इक्वेशन बनाना है, ऐसा इक्वेशन मतलब, मतलब two line passing, two line passing मतलब जो इक्वेशन बनाना है ना उसमें एक्स भी आना चाहिए और उसमें वाई भी आना चाहिए। जो मैं इक्वेशन बनाऊंगा ना, जो मैं इक्वेशन बनाऊंगा उस इक्वेशन में एक्स भी आना चाहिए और क्या आना चाहिए, वाई भी आना चाहिए। मतलब जैसे इक्वेशन मैंने बनाया, मान लो कुछ भी x plus y equal to four, कुछ बना दो, x minus y equal to two, two x plus y equal to eight, x equal to four y, मतलब इस तरह का इक्वेशन बनाना है। पर सुनो अभी कंडीशन है, मुझे कुछ इस तरह का इक्वेशन बनाना है, पर इस तरह का इक्वेशन बनाना है, पर, पर क्या बोला गया है, उसका जो सॉल्यूशन होना चाहिए वो टू और फोर्टीन होना चाहिए। सर उसका सॉल्यूशन टू और फोर्टीन होना चाहिए, इसका मतलब क्या है सर, उसका सॉल्यूशन टू और फोर्टीन, उसका हल दो और चौदह होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है जो पहले वाली वैल्यू किसकी होती है, एक्स की, और दूसरी वाली वैल्यू किसकी होती है, वाई की। यानी यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या दी हुई है, टू दी हुई है, और वाई की वैल्यू क्या दी हुई है, फोर्टीन। एक्स, एक्स है दो, वाई है चौदह, एक्स है दो और वाई है फोर्टीन। एक्स की वैल्यू टू लेनी है और वाई की वैल्यू क्या लेनी है बेटा, फोर्टीन लेनी है। समझ गए भाई, आगे बढ़ेगा, चलो आगे बढ़ते हैं, मतलब आगे सोल्व करते हैं इसको, है ना। अब देखो कुछ भी क्वेश्चन ले लो, देखो देखो बेटा मन ही मन एक सोचो बेटा प्यारे बच्चों, देखो जैसे ना मैंने एक इक्वेशन ले लिया, मुझे समीकरण बनाना ना, मुझे, मुझे क्या बनाना, समीकरण। देखो मैंने कहा x plus y, x plus y ऐसे लिख दिया मैंने। अब x की जगह क्या आएगा, टू, और y की जगह कितना आएगा, फोर्टीन, कितना आएगा, फोर्टीन। तो देखो अब, अब ऐसे करो ना, देखो मैं यहाँ इसको रफ वर्क में कर रहा हूँ, इसी को मैं रफ वर्क में कर रहा हूँ। देखो मान लो x plus y is equal to कितना आएगा पता नहीं है। अब एक चीज देखो, मुझे x की जगह क्या पुट करना है, टू, और y की जगह क्या पुट करना है, फोर्टीन। टू प्लस फोर्टीन, तो फोर्टीन में जोड़ो टू कितना आएगा, सिक्सटीन, कितना आएगा, सिक्सटीन आएगा। तो यानी यहाँ पर x plus y के दोनों को ऐड करने पर x के टू रखना, y की जगह फोर्टीन रखना, इज इक्वल टू में कितना आ रहा है, सिक्सटीन। तो यहाँ पर इज इक्वल टू में क्या लिख देना है, सिक्सटीन लिख देना है। अच्छा सर ऐसा, हाँ भाई ऐसा है, इतना आसान है ये, ठीक है, है ना। x plus y equal to sixteen. अच्छा कोई बच्चा कह रहा है सर क्या माइनस का नहीं सकता है, मैंने कहा लिख दो भाई क्या दिक्कत है, हम एक और बना दो, जैसे मैंने कहा एक्स माइनस वाई, चेक करते हैं भाई, देखो एक्स माइनस वाई कितना आएगा भाई, देखो एक्स की जगह पुट करना है टू और वाई की जगह पुट करना है फोर्टीन। जहां पर एक्स है वहां टू आएगा और जहां पर वाई है वहां आएगा फोर्टीन। टू में से लेस करोगे फोर्टीन कितना आएगा, माइनस का ट्वेल्व। टू में से लेस करोगे फोर्टीन कितना आएगा, माइनस का ट्वेल्व, है ना। तो टू में से फोर्टीन लेस किया तो माइनस का ट्वेल्व आया ना, क्योंकि मैंने एक्स की जगह क्या पुट किया टू और वाई की जगह क्या पुट किया माइनस फोर्टीन। टू में से फोर्टीन लेस करोगे कितना आएगा, माइनस का ट्वेल्व आएगा। तो सामने क्या लिख देंगे, माइनस का ट्वेल्व। अच्छा, एक बच्चा कह रहा है कि भैया भैया भैया, मैंने आ आ बोल, कर ऐसे नहीं कर सकते y equal to three x, मैंने कहा हाँ कर सकते हैं y equal to three x, पर नहीं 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 पर यहाँ पर ना, नहीं नहीं यहाँ पर ऐसे नहीं कर सकते, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एग्जैक्ट नहीं कर सकते, यहाँ ये वाला ये वाला नहीं बना सकते यहाँ पर। अच्छा ये वाला क्यों नहीं बना सकते हो, बच्चा बोल रहा होगा कि भैया y equal to three x क्यों नहीं बना सकते यहाँ पर। मैंने कहा देख भाई, यानी x की जगह रखना है टू और y की जगह फोर्टीन आएगा ना, देख भाई x की जगह टू रख और y की जगह क्या आएगा फोर्टीन, फोर्टीन वन जा फोर्टीन, थ्री टू जा सिक्स। क्या दोनों साइड इक्वल आ रही है? अरे क्या दोनों साइड इक्वल आ रही है? नहीं, तो ये नहीं बन सकता। और, और क्या बना सकते हो सर? देखो जैसे कुछ बना दिया मैंने, जैसे मैंने मैंने बना दिया, इसको नहीं बना सकता। जैसे मैंने कहा कि टू एक्स प्लस वाई, एक बार देख लेते हैं, टू एक्स प्लस वाई है ना, two x plus y, two x plus y मैंने बना दिया, टू एक्स प्लस वाई बना रहा हूँ मैं, ठीक है। तो देखो सर एक्स की जगह टू, वाई की जगह फोर्टीन, तो एक्स की जगह टू और वाई की जगह फोर्टीन, टू टू से कितना आएगा फोर और फोर्टीन, फोर्टीन प्लस फोर कितना आएगा एटीन। तो सामने क्या रख देंगे two x plus y equal to eighteen रख देंगे, है ना। हम कुछ ही बना सकते हैं। देखो हाउ ये कह रहा है गिव द इक्वेशन, मैंने देख दिए दो तीन इक्वेशन दिख दिए। How many more such lines are there, कह रहे ऐसी किसी कितनी इक्वेशन हो सकती है सर, ऐसी बहुत सारी इक्वेशन हो सकती है, ऐसी ऐसे बहुत सारी इक्वेशन बना सकते हैं, लाखों अरबों करोड़ों फरबों, ऐसे हम अनगिनत यानी ऐसे बोलते हैं ना इन्फिनाइट, ऐसे अनगिनत यानी इन्फिनाइट इक्वेशन हम बना सकते हैं, है ना। हाँ यार ठीक है, यहाँ पर क्या लिख देंगे, क्या लिख देंगे यहाँ पर, है ना। तो ऐसे हाउ मेनी, तो there are infinite, there are infinite lines, there are infinite equation, there are in, there are infinite equation लिख दो, there are infinite equation for four किसके लिए, जो ब्रैकेट में क्या था मेरे पास टू और fourteen, there are infinite equation for two और फोर्टीन। हिंदी में क्या लिख देंगे, हिंदी में लिखेंगे दो और चौदह के लिए, दो और चौदह के लिए बहुत सारे दो और चौदह के लिए बहुत सारे समीकरण होंगे, बहुत सारे समीकरण होंगे, है ना। क्यों होंगे, वाई भी बोलना है, ये क्यों होंगे? देखो बेटा जो पी एन जो, जो linear equation in two variable, देखो जैसे मैंने कहा x plus y is equal to x plus y is equal to कुछ भी आ सकता है। अगर मैं कोई इक्वेशन बना, बनाता हूं तो मैं x और y के जगह तो कोई भी वैल्यू पुट कर सकता हूं ना। जब मैंने इक्वेशन बनाया x plus y is equal to, अब मैंने सामने लिखा नहीं है, तो x plus y, x की जगह और y की जगह तो मैं मान लो मैंने कुछ भी पुट कर सकता हूं मैं, ऐसी बात नहीं है, हम तो कितने भी क्वेश्चन बना सकते। अच्छा, और जो टू और फोर्टीन आएगी, टू और फोर्टीन क्या किसी एक ही इक्वेशन की वैल्यू आएगी क्या? अच्छा मुझे बता, आप, आप लोग ने समझे। एक चीज बताओ, जैसे मैंने कहा कि मैंने कहा एक जनवरी, एक जनवरी में कितने लोगों का बर्थडे आता होगा? भाई एक जनवरी में लाखों करोड़ों लोगों का बर्थडे आता होगा, तो क्या एक जनवरी में सिर्फ किसी एक ही बच्चे का जन्मदिन आता है क्या? क्या एक जनवरी में किसी एक ही बच्चे का जन्म बर्थडे होता है क्या? नहीं, बहुत सारे लोगों का बर्थडे हो सकता है। ऐसे जो टू और फोर्टीन है वो सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं हो सकता, और टू और फोर्टीन बहुत सारे इक्वेशन का सॉल्यूशन हो सकता है। जो दो और चार चौदह है वो किसी एक निश्चित समीकरण का हल नहीं हो सकता, दो और चौदह कई समीकरणों का हल हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ लिख दें इसके लिए बहुत सारे वो बनेंगे, तो इसके लिए समीकरण बहुत सारे समीकरण होंगे। ठीक है मित्रों, तो मित्रों अरे क्वेश्चन नंबर हमने टू कर दिया है, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ, प्रश्न नंबर तीन की तरफ। ये प्रश्न नंबर तीन आपके स्क्रीन पर ये रहा। मित्रों क्या कहता है मित्रों, ये कहता है if the point three four lie on the graph of the three y is equal to x plus seven, find the value of seven. Hindi में, हिंदी में बोल रहा है यदि तीन और चार दिए गए समीकरण के ग्राफ पर स्थित है, अगर तीन और चार दिए गए समीकरण के ग्राफ पर स्थित है तो ए का मान निकालो। देखो बेटे ये सवाल आपको लग रहा होगा बहुत हार्ड, ये सवाल मेरे हिसाब से बहुत आसान है, ये इस एक्सरसाइज का सबसे आसान क्वेश्चन है। सर कैसे? देखो सर सबसे पहले लिख दो three y is equal to x plus seven, लिख दिया सर, लिख दिया। प्यारे बच्चों मैंने आपको लाखों बार करोड़ों बार बताया हुआ है कि जो पहली वाली वैल्यू होती है वो x की होती है और दूसरी वाली वैल्यू किसकी होती है, y की। पहली वाली वैल्यू होती है x की और दूसरी वाली वैल्यू होती है y की। तो मतलब जहां पर x है वहां थ्री लिख दो और जहां पर y है वहां फोर लिख दो। बिल्कुल फिर बोल रहा हूं, पहले वाले वैल्यू x की, दूसरी वैल्यू y, दूसरी वाली वैल्यू y की होती है। जहां पर x है वहां थ्री लिख दो, जहां पर y है वहां फोर लिख दो। तो यानी कि y की जगह क्या आएगा, थ्री इंटू y की जगह क्या आएगा, फोर आएगा।
Equal to A into X, X की जगह कितना आएगा, थ्री आएगा, is equal to seven. पहली वाली वैल्यू एक्स की होती है, दूसरी वाली वाई की। जहां पर एक्स है वहां थ्री, जहां पर वाई है वहां फोर, तो वाई की जगह फोर। फोर थ्री कितना होगा, twelve, three into A three A plus seven, है ना sir. Seven left hand right hand side plus का, लेफ्ट हैंड साइड का हो जाएगा माइनस का, twelve minus seven is equal to three है सर। ट्वेल्व में से माइनस करोगे सेवन कितना आएगा, फाइव इज इक्वल टू कितना आएगा, थ्री ए। सर थ्री मल्टीप्लाई में है तो लेफ्ट हैंड साइड का क्या आ जाएगा, डिवाइड में, तो फाइव बाई थ्री। तो मित्रों ए की वैल्यू क्या आ गई है, तो लिख देंगे यहां पर हैंस, यानी अतः ए बराबर क्या आ जाएगा, पांच बाई तीन। ए बराबर क्या आ जाएगा, पांच बाई तीन। बस इतना आसान। अरे भाई मैंने तुम्हें पहले ही बोल दिया कि ए इतना ही आसान है भाई। ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव बाई थ्री। सिंपल है सर। सर सिंपल है कि नहीं? हाँ सर सिंपल तो है। अच्छा अब प्यारे बच्चों बहुत ही सिंपल है। अब एक काम करते हैं, जल्दी से बढ़ते हैं कौन से क्वेश्चन की तरफ, जो इसका अगर आज समझ गए हो तो फोर्थ क्वेश्चन करते हैं यार। कौन से क्वेश्चन करते हैं, फोर्थ क्वेश्चन करते हैं इसका, ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। और प्यारे बच्चों ये फोर्थ क्वेश्चन है ना, इसको लगा लो वेरी वेरी वेरी, जितना वेरी जितना वेरी इंपॉर्टेंट, इतना बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, वेरी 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 बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ये सवाल कितना इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। ये सवाल है बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। एक बार इसको पढ़े, पहले मैं एक बार ऐसे इसको रैंडमली पढ़ लेता हूँ। The taxi fare in a city is follow for the first kilometre the fare is rupees eight and the for the subsequent kilometre subsequent distance is rupees five per kilometre. Taking the distance cover as x kilometre and total fare is y kilometre. Write the linear equation of this information and draw the graph. अच्छा आप समझाना पड़ेगा। The taxi fare in a city as follow, किसी एक शहर में जो किराया है, तो किसी एक शहर में किराया इस तरह लिया गया है। फॉर the first kilometre, पहले किलोमीटर के लिए किराया कितना लिया गया है, आठ रुपये। पहले किलोमीटर के लिए किराया कितना लिया गया, आठ रुपये, ठीक है। And for the subsequent kilo subsequent distance is rupees five per kilometre. यानी कि अगर हम ऑटो में चढ़ते हैं तो ऑटो वाले भाई साहब बोलते हैं भैया पहले किलोमीटर का किराया तो आठ रुपये है, पर जो बाकी के जो किलोमीटर आ रहे हैं ना उनका किराया क्या होगा, पाँच रुपये। पहले किलोमीटर का किराया है कितना, आठ रुपये। जो बाकी के किलोमीटर आएंगे, जैसे कि मैं पहले किलोमीटर गया तो मैंने उनको एट रुपये दे दिए, और अगर मैं दो किलोमीटर जाऊंगा तो पहले का एट रुपये होगा और दूसरे का कितना होगा, फाइव होगा। तो कुल किराया कितना होगा, थर्टीन हो गया, ठीक है। अगर कोई बच्चा सर, कोई बच्चा जाता है टोटल थ्री किलोमीटर के डिस्टेंस जाता है, कोई बच्चा कुल तीन किलोमीटर जाता है, उसे कितना किराया देना पड़ेगा? देखो पहले किलोमीटर का तो पाँच, दूसरे का भी पाँच, तीसरे का भी पाँच, कितना हो गया फाइव फाइव टेन और एट हंड्रेड रुपये किराया देगा। ये तो हो गया, है ना। Taking distance cover by the x kilometre, मतलब उसने कितना डिस्टेंस कवर किया, उसने कितनी दूरी तय की, उसको एक्स माना है। एंड टोटल फेयर मतलब कुल किराया, कुल किराया कितना लगा उसको वाई मानना है, ठीक है। कितना डिस्टेंस कवर किया उसको हम एक्स मानना है और कुल कितना किराया लगा उसको हमें वाई मानना है, ठीक है। Write a linear equation for this information, है ना। तो मुझे इसके लिए इक्वेशन बनानी है, जो ये चीजें दी हुई है ना, मुझे इसके लिए एक समीकरण बनाना है, एक इक्वेशन बनाना है, ठीक है। और उसका ग्राफ भी, उसका ग्राफ भी बना के दिखाना है, ठीक है। चलिए सर एक बार कर लेते हैं। देखो सर मैंने कहा बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पर बहुत ही आसान भी है, इंपॉर्टेंट भी है और आसान भी है। देखो प्यारे बच्चों, सर एक से देखो, सबसे पहले मुझे जो चीज़ दी हुई है ना क्वेश्चन में वो उन्होंने माना है taking distance cover as x kilometre, वो हो गया कि लेट डिस्टेंस जो मुझे बोला, जो मुझे क्वेश्चन में दिया हुआ पहले उसको लिखो, लेट डिस्टेंस कवर बी किसमें, किलोमीटर में, क्या एक्स, माना कि हिंदी में माना कि तय की गई दूरी वो कितना गया बेटा, वो कितना गया उसको मान लिया मैंने एक्स मान लिया, ठीक है। अच्छा, let total fare, let total, let total fare, total fare भी है ना वाई रुपीज में ना, फेयर किराया रुपीज में होता है ना, ब्रैकेट में लिखता है वाई, तो ब्रैकेट में रुपीज लिखता है is equal to Y. Let total fare भी वाई, माना कि, माना कि कुल किराया, कुल किराया, कुल कितना किराया दिया उसने, वाई दिया। ये तो हो गया सर, है ना, ये हो गया सर, बिल्कुल सर हो गया। प्यारे बच्चों अब यहाँ पर जो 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 चीज़ें मुझे देखो, जो जो चीज़ें मुझे क्वेश्चन में दी गई मैं तो वही लिख रहा हूँ। और क्या दिया हुआ है, फर्स्ट किलोमीटर फेयर, पहले किलोमीटर का किराया, फर्स्ट किलोमीटर फेयर, पहले किलोमीटर का किराया। बेटा पहले किलोमीटर का किराया मुझे क्या दिया हुआ है सर, रुपीज एट दिया हुआ है, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद the subsequent distance is rupees five, है ना, और मैं ऐसे बोल सकता हूँ, मैं आप अपनी भाषा में बोल सकता हूँ मैं कि रिमेनिंग, रिमेनिंग किलोमीटर फेयर, कितना रुपीज फाइव। बचे हुए या शेष किलोमीटर का किराया कितना सर? पाँच। लिख दिया ना मैंने। मैंने चार चीज़ें लिखी है, मैंने अभी वो चीज़ें लिखी हैं जो मुझे क्वेश्चन में गिवन था। अभी तक मैंने क्वेश्चन को सोल्व नहीं किया। तो फर्स्ट किलोमीटर कुल कितना डिस्टेंस कवर किए, इसको एक्स, कितना फेयर लगा इसको वाई, ठीक है, और पहले किलोमीटर का किराया आठ और बाकी का पाँच। प्यारे बच्चों तो एक काम करते हैं, इसको सोल्व करते हैं। अब मैं यहाँ लिख रहा हूँ A T Q, A T Q, इस जो ये जो ए टू क्यू है ना, ये जो यहाँ पर ए टी क्यू है, इस ए टी क्यू को बोला जाता है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। इस ए टी क्यू को बोलते हैं इंग्लिश में अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, हिंदी में बोलते हैं प्रश्न, प्रश्न के अनुसार, प्रश्न के अनुसार। चलिए इसे करें, सॉल्व करें इसको। देखो बच्चों, मुझे ये माना है, मैं टोटल फेयर, टोटल फेयर क्या माना, वाई, तो यहाँ पर लिखो वाई, यहाँ पर लिखो वाई। देखो बच्चों, पहले किलोमीटर का किराया कितना है, पहले किलोमीटर का किराया कितना सर, पहले किलोमीटर किराया कितना, एट, यहाँ लिखो एट, एट प्लस। अब एक चीज बताओ बेटा, एक चीज बताओ, मैं इसको सोल्व कराने से पहले मैं इस यहाँ करता हूँ रफ वर्क, मैं यहाँ करा रहा हूँ आपको कुछ रफ वर्क, ठीक है, मैं रफ वर्क में कुछ कराना चाहता हूँ आपको, ठीक है। मान के चलो बेटा, एक कोई पर्सन, जैसे यहाँ पर देखो कोई पर्सन है, वो, वो जो उसने डिस्टेंस कवर किया, कोई पर्सन कुल कितना किलोमीटर गया, मान के चलो मुझे बोला गया एक पर्सन है, उसने कुल कितना डिस्टेंस कवर किया, ठीक है, कुल कितना डिस्टेंस कवर किया है ना, डिस्टेंस कितना कवर किया, मान के चलो मैंने यहाँ, यहाँ पर दिया टेन किलोमीटर, क्या कितना कवर किया, टेन किलोमीटर कवर किया, ठीक है, बिल्कुल। अब देखो सर एक चीज देखो, मान लो फर्स्ट किलोमीटर का किराया, मान लो फर्स्ट किलोमीटर का किराया जो हमें हमें दिया हुआ है एट दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, एट, ठीक है। और जो रिमेनिंग किलोमीटर, जो बाकी किलोमीटर बच गए, उनका किराया कितना दिया हुआ है, मान लो पाँच दिया हुआ है। अब मुझे बताना कुल कितना, कितना किराया लगा। किसी ने मान लो कि मैं कहीं जाता हूँ, मैं दस किलोमीटर गया, मैं ऑटो से जा रहा हूँ, तो ऑटो वाले भाई साहब ने मुझे बोल दिया देख कि देखो सर कि पहले किलोमीटर का मैं आठ लूँगा, बाकी बचे किलोमीटर का मैं आपसे पाँच रुपये चार्ज करूँगा, है ना। अब कुछ बच्चे कह रहे समझ नहीं आया, आप ये समझ लो, ये समझ लो इसको कि जैसे आपकी पहले महीने की फीस आठ सौ रुपये और बाकी महीने की फीस क्या होगी, पाँच सौ, है ना। ऐसा समझ लो, जैसे मान के चलो कि मान के चलो आप मेरे से टोटल दस महीने पढ़ोगे, है ना, तो मैंने कहा बेटा जून महीना, मतलब पहले महीना जून होगा ना, ये जून महीना है, तो मैंने कहा जून महीने की फीस आठ सौ, उसके बाद जो भी महीना आएगा, जुलाई आएगा, अगस्त आएगा, सितंबर आएगा, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, उसका मैं लूँगा मैं पाँच पाँच सौ रुपये।
ठीक है, ये कुछ ऐसा ही है। अब देखो इसको, इसको सोल्व कैसे करना है। देखो बेटा यार, पहले किलोमीटर का किराया, किराया, किराया कितना बेटा, आठ रुपये। कितना किराया, आठ रुपये। तो आठ, आठ तो यहाँ पर लिख दो, यहाँ पर लिख दो एट। अच्छा, कुल किलोमीटर हम कितना गए थे, देखो अब मैं इसको ऐसे बांट देता हूँ कि कुल हम दस किलोमीटर गए ना, तो एक पहला किलोमीटर का किराया तो अलग है और फिर नौ किलोमीटर का किराया अलग है। नहीं समझे आप, तो समझ, समझने की कोशिश करो। कुल मैं कितना किलोमीटर गया, दस, तो क्योंकि पहले किलोमीटर का किराया कितना है, आठ रुपये, ठीक है। और ये जो बाकी नौ किलोमीटर है, बाकी कुल तो दस किलोमीटर गया था ना, तो एक किलोमीटर का मैं किराया लिख चुका हूं, कितना लिख चुका हूं मैं, आठ। बाकी कितने किलोमीटर बचे, बाकी नौ बचे ना, एक का तो लिख चुका हूं मैं कि टोटल दस किलोमीटर गया, मैं एक किलोमीटर का किराया लिख चुका हूं। अब कितने किलोमीटर रह गए, नौ रह गए। अब इन नौ किलोमीटर का किराया कितना है, पांच रुपए। तो अगर एक किलोमीटर का किराया नौ रुपए, नहीं एक किलोमीटर का किराया पांच रुपए, तो बाकी बचे वो नौ का क्या होगा, तो नाइन को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव से। तो नाइन फाइव से कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव आ जाएगा। कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव, है ना। और एट में अगर हम जोड़ेंगे फोर्टी फाइव तो आठ पाँच तेरह ना, कितना आ जाएगा, फिफ्टी थ्री। कितना आ जाएगा, फिफ्टी थ्री आ जाएगा। जो, जो बच्चे ने समझा ऐसा देखो कि पहले किलोमीटर का किराया आठ रुपये है, ठीक है। अब मुझे बता, मैं एक किलोमीटर जा चुका हूँ, अब कितना किलोमीटर जाना रह गया मेरे लिए, अब रह गया मेरे लिए नौ किलोमीटर जाना। तो उस नौ किलोमीटर का हिसाब क्या होगा, पाँच रुपये के हिसाब से। तो nine into five forty five, eight में जोड़ दो फोर्टी फाइव, तो यानी कि यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा नाइन इंटू फाइव, है ना। तो eight plus nine into five कितना आएगा, फोर्टी फाइव, तो कितना आएगा बेटा टोटल फिफ्टी थ्री रुपये किराया लगेगा। अच्छा, अब बच्चों एक तरीका ये, एक तरीका ये करने का, एक तरीका इसी सवाल को और है करने का। देखो देखो बच्चों, पहले किलोमीटर का किराया कितना है, आठ, आठ लिख दो, प्लस लिख दिया, पहले किलोमीटर किराया आठ रुपए ना, लिख दिया, ठीक है। कुल मैं कुल कितना किलोमीटर गया, दस, कुल मैं कितना किलोमीटर गया, दस, दस लिखो। दस में से मैं एक किलोमीटर, देखो दस में से मैं एक किलोमीटर जा चुका हूं, तो मैंने लिख दिया ten minus one, ten minus one. बच्चे कह समझे नहीं। देखो बेटा एक चीज देखो, जैसे यहाँ पर पहले किलोमीटर का आठ रुपए था, यहाँ पे आठ रुपए था, अब कितने किलोमीटर बच गए, नौ बच गए। जैसे नौ बच गए ना, तो क्या मैं नौ को ऐसे ले सकता हूँ, दस माइनस एक लिख सकता हूँ ना। क्यों? क्योंकि टोटल दस किलोमीटर थे, उसमें से एक जा चुका हो, तो मैं इसको लिख रहा हूँ ten minus one, ten minus one, अच्छा है ना। और ठीक है लिख सकता हूँ ना, तो लिखने में क्या जा रहा है, क्योंकि टेन में से वन माइनस करोगे तो नाइन ही आना, बात वही है। अच्छा, तो ये बचा हुआ किलोमीटर आएगा ना, पहले किलोमीटर का आठ रुपए लिख दिया मैंने, पहले किलोमीटर कितना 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 किराया, पहले किलोमीटर का किराया आठ रुपए लिख दिया मैंने। अब कितने किलोमीटर बचे, टोटल दस थे, दस में से एक घटा दिया तो इतने किलोमीटर बच गए। तो जो बाकी बचे हुए किलोमीटर है उनका किराया कितना, पाँच है, पाँच लिख दिया है ना। तो आठ प्लस टेन में से वन गया नाइन, तो नाइन टू फाइव है ना। तो बात तुम बोलो सर, बात तो वही आ गई, बात तो वही आ रही है, पर अभी जब समझाऊंगा तुम्हें तब पता चलेगा ना। नाइन फाइव जो फोर्टी फाइव फिफ्टी थ्री। तो जो बच्चा इस वाले इन दो एग्जाम्पल को समझ गया ना, वो यहाँ पर जो हम इक्वेशन बनाऊंगा ना, वो बच्चा इसको भी समझ जाएगा, वो बच्चा इसको भी वहां पर समझने में उसको हेल्प हो जाएगी। क्या हेल्प होगी देखो सर, क्या हेल्प होगी ये देखो, मैंने कहा था कि टोटल फेयर कितना है, वाई है, कुल फेयर कितना है, वाई है, ठीक है सर। पहले किलोमीटर का किराया कितना बेटा, आठ रुपए प्लस, अब देखो वो कुल कितना किलोमीटर गया है, कुल कितना किलोमीटर का डिस्टेंस किया है उसने, एक्स किया है। अब देखो जैसे यहां पर देखो, मैंने कहा था ना पहले किलोमीटर किराया आठ है, फिर मैंने लिखा वो लिखो जितना किलोमीटर गए हम, यहाँ पर हम कितना किलोमीटर गए थे, दस, तो यहाँ पर भी क्या लिखना, जितना किलोमीटर हम गए थे, हम कुल कितना किलोमीटर गए थे, एक्स, यहाँ पर लिखो x minus one. Sir x में से वन माइनस क्यों कर रहे हो, देखो बेटा जैसे मैंने पहले किलोमीटर का किराया लिख दिया यहाँ पर, तो टोटल हम दस किलोमीटर गए थे, उसमें से हम एक किलोमीटर तो जा चुके हैं, तो टेन में से वन माइनस किया था ना, किया था। ऐसे ही ऐसे यहाँ पर भी तो करेंगे, नहीं करेंगे ऐसे यहाँ पर, ऐसे यहाँ पर तो करेंगे, क्यों, क्योंकि पहले किलोमीटर का तो आठ एट रुपए किराया लिख चुके हैं हम, टोटल हम एक्स किलोमीटर गए थे, उसमें से हम एक किलोमीटर जा चुके हैं, तो एक्स में से मैं जब वन घटाऊंगा, जब मैं एक्स में से वन घटाऊंगा तो बचे हुए किलोमीटर आ जाएंगे, जब मैं एक्स में वन घटाऊंगा तो बचे हुए किलोमीटर आ जाएंगे। बचे हुए किलोमीटर का फेयर, जैसे यहाँ पर टेन था, टोटल किलोमीटर दस गया था, तो दस में से एक किलोमीटर जा चुका है, तो दस में से एक माइनस कर दिया, तो इसका किराया क्या था, जो बचे हुए किलो, किलोमीटर किराया क्या था, पाँच। ऐसे ही जब एक्स में वन, वन माइनस करेंगे ना, यानी बचे हुए किलोमीटर का किराया कितना, पाँच, तो एक्स माइनस वन को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव से। तो प्यारे बच्चों y is equal to eight, अब फाइव को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव एक्स आएगा, ऐसे ही फिर माइनस फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव आएगा। तो sir y is equal to eight, eight में से फाइव लेस करोगे कितना आएगा बेटा, आठ में से घटाओ पाँच, कितना आएगा, तीन प्लस फाइव एक्स। तो y is equal to three plus five x, ये हमारा क्या बन गया, इक्वेशन, ये हमारा क्या बन गया, इक्वेशन बन गया। प्यारे बच्चों यहाँ पर बच्चों को थोड़ा सा यहाँ पर इक्वेशन बनाने में ही समस्या आती है, बाकी सब बच्चे समझ जाते हैं। ये तो फर्स्ट किलोमीटर के फेयर वाई रुपए है, सेकंड का फर्स्ट किलोमीटर किराया एक्स है, दूसरी टोटल फेयर वाई है, फर्स्ट किलोमीटर किराया आठ है, ये पाँच है। कैसे किया फिर बता रहा हूँ। टोटल फेयर वाई लिखना है, पहले किलोमीटर किराया एट दिया, उधर लिख दिया प्लस, एक्स में वाई वन माइनस क्यों किया, <laughs> देखो बेटा क्योंकि कुल किलोमीटर वो एक्स गया था, तो उसमें से वो एक किलोमीटर जा चुका है, उसमें से तो वो एक किलोमीटर जा चुका है, तो एक्स में से वन माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, बचा हुआ किलोमीटर आ जाएगा। जैसे कि यहां पर मैंने एग्जांपल लिया आपको कि टोटल वो टेन किलोमीटर गया था ना, तो टेन में से वन तो जा चुका है, आना तो नाइन है, आ तो नाइन रहा था, पर लिखने में क्या जा रहा है, यहाँ पर तो टेन में से वन माइनस कर सकते थे, पर यहाँ पर एक्स में वन माइनस कर सकते हैं नहीं, तो वन जा चुका है ना, तो यानी ये बचा हुआ किलोमीटर आ जाएगा। फिर एक्स में से एक्स माइनस वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, अब फाइव पूरे को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, फाइव को एक्स मल्टीप्लाई करेंगे फाइव एक्स, और five into one minus five, eight into five minus करोगे थ्री, फाइव एक्स आ जाएगा, y equal to three plus five x, ये आ गया। मुझे कह रहा था कि ड्रॉ द इट्स ग्राफ, बड़े इसका ग्राफ बनाने को कह रहा है, मुझे हमें कह रहा है इसका ग्राफ भी बनाओ। प्यारे बच्चे देखो, मैंने अभी तक आपको ग्राफ के चार क्वेश्चन बताए, तो मुझे पूरा विश्वास है आप लोग समझ गए होंगे, इसका ग्राफ आप प्लॉट कर लोगे। तो इसका ग्राफ आप स्वयं से करेंगे, इसका ग्राफ आप खुद से बनाएंगे। मैं यहाँ लिख देता हूँ स्वयं करें, क्या लिख देता हूँ, स्वयं करें, है ना, do yourself, do yourself. मैं ट्राई कर सकता हूँ, मुझे पता आप लोग कर लोगे, कुछ नहीं करना यार। देखो लो यार, लो तुम्हारे बॉक्स बनाता हूँ मैं, सब कुछ कर ही देता हूँ। लो भैया देखो भैया, एक्स की जगह जीरो पुट करोगे, जीरो लिख दो, ये पूरा जीरो हो जाएगा ना, तो वाई की वैल्यू कितनी बचेगी, तीन बचेगी। लो भैया एक्स की जगह क्या पुट कर लो, अब एक बार माइनस का पुट करता है भाई, क्या जा रहा है माइनस का ना, मान लो क्या पुट करते हैं माइनस का वन, एक्स की जगह क्या पुट करते हैं माइनस का वन, तो फाइव इंटू वन, तो five into minus one minus one है ना, अरे दादा यार ये ऐसा नहीं हो जाएगा, मैं यहाँ साइड में कर रहा हूँ थ्री, तो फाइव यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा ना, five into minus one three plus minus minus आ जाएगा पाँच, थ्री में से पाँच गया दो, क्या आ जाएगा माइनस दो, वाई की वैल्यू क्या आएगा माइनस दो आ जाएगी यार। तुम लोग कुछ भी खुद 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 से कर लेना, तुम्हारी मर्जी यार, जो आपको अच्छा लगे बस। ये इसका ग्राफ बन जाएगा और ये इसी के साथ हमारा ये वाला एक क्वेश्चन भी सोल्व होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको आज क्लास पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगले लेक्चर मिलेंगे नए क्लास के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।